नमस्कार दोस्तों, study news में आपका स्वागत है। आज हम लोग geography with मैपिंग में chapter 5 भारत के अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। So let's start. Drainage system एक नदी और उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित जल प्रवाह की एक विशेष प्रणाली होती है। यह एक प्रकार का नेटवर्क या जाल होता है जिसमें नदियाँ एक दूसरे से मिलकर पानी का एक दिशात्मक प्रवाह बनाती हैं। एक नदी में पाई जाने वाली सभी सहायक नदियाँ और उस नदी बेसिन के अन्य विशेषताएँ मिलकर उस नदी की जल निकास प्रणाली बनाती हैं। इसी प्रकार अपवाह का अभिप्राय जल धाराओं तथा नदियों द्वारा जल के धरातलीय प्रवाह से होता है। अपवाह तंत्र या drainage system का संदर्भ सरिताओं की उत्पत्ति और उनके समय के साथ विकास से होता है। इसी में एक प्रकार होता है अपवाह प्रतिरूप, जिसे ड्रेनेज पैटर्न भी कहते हैं। ड्रेनेज पैटर्न जो नदी होती है उसके ज्यामितीय रूप या स्थानिक व्यवस्था से होता है। भारत नदियों का देश है। यहाँ लगभग 4000 से भी अधिक छोटी बड़ी नदियाँ पाई जाती हैं। इसके अपवाह को मोटे तौर पर दो वर्गों में विभक्त किया जा सकता है, जिसमें एक है हिमालय का अपवाह और दूसरा प्रायद्वीपीय अपवाह। अब हम लोग बात करते हैं हिमालय के अपवाह तंत्र के बारे में। हिमालय की उत्पत्ति से पहले तिब्बत के मानसरोवर झील के पास से निकलने वाली नदियाँ, जिसमें सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदी टेथिस सागर में गिरती थी, और प्रायद्वीपीय पठार की भी कुछ नदियाँ जैसे चंबल, बेतवा, केन और सोन नदी उत्तर की ओर प्रवाहित होते हुए टेथिस सागर में ही गिरती थी। टेथिस सागर के मलबे पर भारतीय प्लेट के दबाव से वृहद हिमालय की उत्पत्ति हुई, जिसका उत्थान धीरे-धीरे हुआ है। अब इसकी वजह से सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र ने मार्ग में उठने वाले वृहद हिमालय को काटकर अपनी दिशा पूर्ववत बनाए रखी है, जिसके फलस्वरूप इन नदियों को पूर्ववर्ती नदी कहा जाता है। इस मैप में आप ध्यान से देख सकते हैं कि ये तीनों नदियों ने वृहद हिमालय को काटकर खड़े कगार वाले खड्डों का निर्माण किया, जिन्हें गार्ज भी कहा जाता है। जैसे सिंधु गार्ज जम्मू कश्मीर में सिंधु नदी द्वारा बनाया गया है, सिपकिला गार्ज हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी द्वारा बनाया गया है और कोरबा गार्ज अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा बनाया गया है। हिमालय के धीरे-धीरे ऊपर उठते रहने के दौरान वर्षा का जल हिमालय पर नदी घाटियों का विकास किया। हिमालय की चोटियाँ के हिमरेखा के ऊपर उठने के बाद हिमालय पर बर्फ का आवरण हो गया, जिनसे निकले हिमनद नदियों द्वारा बनाई गई घाटियों से होकर बहने लगे। इस प्रकार हिमालय में पहले नदी घाटियाँ बनी, फिर हिमनद बने।
इन नदियों को अनुवर्ती नदी कहा जाता है क्योंकि ये ढाल बनने के बाद ढाल के अनुरूप बहना प्रारंभ करती हैं। वृहद हिमालय की नदियों द्वारा लाया गया अवसाद वृहद हिमालय के दक्षिण टेथिस सागर में जमा किया गया, जिसमें विभिन्न चट्टानों जैसे बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, कांग्लोमिरेट और इन सब का निक्षेप हुआ, जिसके फलस्वरूप टेथिस की तलहटी अवसाद भार से लचकती गई। इसी के कारण बाद में मध्य और लघु हिमालय का निर्माण हुआ। वृहद हिमालय से निकलने वाली विभिन्न नदियाँ जैसे यमुना, गंगा, काली, गंडक, कोसी और तीस्ता नदियों ने मध्य हिमालय को काटकर अपनी घाटी पूर्ववर्त बनाए रखी, इसलिए इन्हें भी पूर्ववर्ती नदियाँ कहा जा सकता है। इसलिए मध्य तथा शिवालिक हिमालय की पूर्ववर्ती नदियाँ कहलाती हैं। अब हम लोग बात करते हैं सिंधु तंत्र के बारे में। सिंधु नदी तंत्र विश्व के विशालतम नदी तंत्रों में से एक है। इसके अंतर्गत सिंधु तथा उसकी सहायक नदियाँ जैसे झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज, जास्कर, गोमल, द्रास, श्योक, सिगार, कुर्रम, काबुल तथा गिलगिट सम्मिलित है। सिंधु नदी तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट से निकलती है। ये 2880 किलोमीटर लंबी है और इसका संग्रहण क्षेत्र लगभग साढ़े ग्यारह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है। सिंधु नदी की सहायक नदियों में जो बाईं ओर से मिलने वाली नदियाँ हैं वो पंजाब की पाँच नदियाँ सतलज, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम हैं, जिसे पंचनद भी कहा जाता है। ये पाँचों नदियाँ संयुक्त रूप से सिंधु नदी की मुख्य धारा से मीठन कोट के पास मिलती हैं। जास्कर, स्यांग, सिगार और गिलगिट बाईं ओर से मिलने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। दाईं ओर से मिलने वाली नदियों में श्योक, काबुल, कुर्रम, गोमल और प्रमुख नदियाँ शामिल हैं। काबुल और उसकी सहायक नदियाँ सिंधु में अटक के पास आकर मिलती हैं। अब इस मैप में आप ध्यान से देखिए, सिंधु नदी मानसरोवर झील तिब्बत से निकलती है। इसकी लंबाई 2880 किलोमीटर है और ये अरब सागर में जाकर गिरती है। इसके बाद बात करते हैं सतलज नदी। ये भी मानसरोवर झील से निकलती है। इसकी लंबाई 1500 किलोमीटर है और ये चिनाब नदी में जाकर मिल जाती है। रावी नदी रोहतांग दर्रा से निकलती है, जिसकी लंबाई 720 किलोमीटर है और ये भी चिनाब नदी में ही मिलती है। फिर है व्यास नदी, ये भी रोहतांग दर्रे से निकलती है, जिसकी लंबाई 625 किलोमीटर है और ये सतलज नदी में गिरती है। व्यास नदी की सहायक नदियों में पार्वती, हुरला और तीर्थन नदी प्रमुख है। फिर है झेलम नदी, जो शेषनाग झील से निकलती है, जो पीर पंजाल में है। इसकी लंबाई 1180 किलोमीटर है और ये भी चिनाब नदी में ही मिल जाती है।
तो इस वीडियो में आज इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग गंगा तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.